Hello students, welcome to Study Centre with Devrishi Bhardwaj. Today's math question for you is check whether px is a multiple of gx or not. आपको यहाँ पे क्या चेक करना है? आपको चेक करना है कि जो px है that means x cube minus five x square plus four x minus three, ठीक है, एंड g(x क्या है, x minus two. तो क्या p(x that means ये वाली value g x that means x minus two के मल्टीपल है या नहीं है? ऐसी सेकंड क्वेश्चन है। तो चलो एक क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करके बताता हूँ एंड सेकंड क्वेश्चन जो उसका जो सेकंड क्वेश्चन बचेगा वो आपके होमवर्क में रहेगा, वो आपको कमेंट करके आंसर्स बताना है, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन। देखो p(x की वैल्यू हमारे पास ये गिवन है, g(x की वैल्यू हमारे पास ये गिवन है। अब हम कैसे चेक करेंगे कि ये इसका मल्टीपल है कि नहीं है? आपको सिंपल देखना है कि जब हम किसी को किसी नंबर से डिवाइड करते हैं, डिवाइड करने पर अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो हम ये बोल सकते हैं कि जिसको हमने डिवाइड किया है वो जिससे डिवाइड किया है उसका मल्टीपल है, ठीक है ना। अगर हम p(x को g(x से डिवाइड करें और रिमाइंडर जीरो आए तो हम बोल सकते हैं कि p(x g(x का मल्टीपल है, या हम इसका उल्टा भी बोल सकते हैं कि g(x p(x का एक फैक्टर है, ठीक है। तो रिमाइंडर हम कैसे फाइंड करते हैं कि रिमाइंडर क्या आएगा? रिमाइंडर करने का मेथड मैं आपको ऑलरेडी इससे पहली वाली वीडियो में बता चुका हूँ, यहाँ पर फिर से बताता हूँ कि जिससे डिवाइड कर रहे हैं वहाँ पर उसको इक्वल जीरो रख के देखो, that means x minus two, इसको जीरो के इक्वल रख कर देखो। जीरो के इक्वल रखेंगे तो क्या हो जाएगा, x minus two is equal to zero, ये आ गया। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू यहाँ पर क्या आ जाएगी, x is equal to two आ जाएगी, ठीक है। अब x is equal to two आएगी तो टू को टू को क्या करेंगे, p(x में x की जगह रखेंगे। देखो p(x में x की जगह रखेंगे, टू की पावर थ्री एक्स क्यूब में माइनस फाइव, यहाँ पर एक्स स्क्वायर था तो फाइव और x जगह टू रख दिया, two square, five multiply two square plus four x, यहाँ पर ध्यान देते चलो मैप करना है हमको, four x that means four multiply two minus three, minus three में तो एक्स आई ने तो ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो कितना हो गया, टू की पावर थ्री एट हो गया। अब पहले पावर सॉल्व करेंगे, फाइव टू की पावर टू में टू की पावर टू फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो माइनस ट्वेंटी, फिर फोर टू जा एट माइनस थ्री। इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, सॉल्व करेंगे तो देखो माइनस सेवन आएगा। तो रिमाइंडर कितना आया, जीरो आया क्या? नहीं, रिमाइंडर जीरो नहीं है। इसका मतलब क्या है कि जो p(x है वो g(x का मल्टीपल नहीं है, ठीक है। समझ में आ गया, रिमाइंडर नहीं आया जीरो, इसलिए ये इसका मल्टीपल नहीं है, ठीक है। अब इसका ऐसी सेकंड पार्ट है, ये वाला p(x की वैल्यू कितनी है, two x cube minus eleven x square minus four x plus five and g x की वैल्यू है 2x + 1। इसको आपको सॉल्व करके बताना है। ऐसे ही सॉल्व करोगे, पहले यहाँ से x की वैल्यू फाइंड कर लोगे, इसको इक्वल जीरो रख के, और उस x की वैल्यू को p(x में x की जगह रख दोगे, ठीक है, और फिर देखोगे रिमाइंडर क्या आता है। अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो p(x g(x का मल्टीपल होगा, अगर ज़ीरो नहीं आता है तो ये इसका मल्टीपल नहीं होगा। तो सॉल्व करके बताओ और अपने आंसर को कमेंट सेक्शन में लिखो। आपको कमेंट में ये भी बताना है कि आपकी x की वैल्यू कितनी आई, और आपको ये भी बताना है कि आपका रिमाइंडर कितना आया है, और फिर बताना है आपको कि ये इसका मल्टीपल है या नहीं है, ठीक है। तो सॉल्व करो और अपने आंसर को कमेंट करके कमेंट सेक्शन में लिखो, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।